आपके अपने चनल पढ़ाई लिखाई में आज अपनी बजबर्ड जो क्लास 8 का है और उसका एक नए और चेप्टर करेंगे जो है हमारा चेप्टर नंबर 3rd या चेप्टर नंबर 3rd बोल सकते हो उसको अब 3rd पोयम बोल सकते हो पहली जो पार्ट है उसका यह थर्ड जो पा और यह जो है उसको डिटेल में समझ पाएं तो यह जो पॉर्टिकलर पोईम है वो क्याना क्या चाहिए उसको समझ लेते हैं यह है वेन दा हीर डर लर्न एस्टोनोमर वैड़ बॉल्ट में इस अ पोईम अब डिफरेंस बिपीन दा अकेडमिक लर्निंग एंड एक्सपेरिमे समझ रहे हैं तो यह हमारी अकेडमिक लर्निंग है एक्सपेरिमेंट कर नहीं है जो हम कोई एक्सपेरिमेंट कर एक कुछी चीज़ सीख रहे होता है दस्पीकर अटेंट्स अ लेक्चर गिविन बाई अलन एस्टोनोमर एक स्पीकर को एक पर्टिक्लर सेमिनर करते हैं एक इतों बाई करते हैं जोering तो कि जोकी जिसमें यॉसे करते है और दाइग्रांस करते हैं तो एकших्सपी जो मिस्टीरियस चीज़ां होते हैं जाट वाले चीखल त जो पूरी की पूरी पूरी जो हमारी यूनिट है वो पर्टिक्लिर इन ही चीजों की उपर है तो यहां पर क्या अपनी speech को define करने के लिए क्या कर रहे है वो chart का use कर रहे है figures का use कर रहे है diagram का use कर रहे है and the mysterious of the stars however the speaker find himself becoming bored and disengaged from the lecture वो अपने अपको पहुत है बोर फिल करते हैं disengaged feel करते है from the lecture he becomes tired and sicks the proofs of theories presented to him कि जो भी उने proofs दिये गई है जो theories दिये गई है जो इसको प्रजेंट की जा रही है और या क्या बखवास है वो बोर हो जाता है and eventually wended off by himself और वो वहाँ से wended होने लगता है in the mystical moist night air the speaker looks up the stars वो क्या कर रहे है कि mystical moist air night है वो speaker जो है look up ओपर देखते है stars को perfect silence होती है this moment of the combination of wonder is in the stars contrast in dry academic lectures of he attended जो academic lectures उने पर उने अटेंड किया the room serves the highlighted and the importance of experience like mobs the the first hand rather than the early society sorry solely on the technical knowledge क्या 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 रहा है कि अभी क्या एक वो लेक्ट्र को अटेंड करके आया क्या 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 रहा होने लेक्ट्ट्र को अटेंड करा जहां पर पर पर्टिक्लर हमारी अधुचा को विपकीथे अधुचा का ओफिवार्मिवृ यौज उस्किया गया था फिगर्स का युचंगा और चार्ज का यूस पिकर जो आमारा जो पर्टिक्ला मेन करेक्टर ऊपर देखता है स्टार्स को एक बहुत परफेक्ट साइलेंस और रही है एक जो बहुत इक कॉंपिशिन का जो मुवमेंट है सब चीज जो है बहुत कंप्लीट सी दिखाई देती है एंड वन्डर सप्राइस करती है इंदर स्टार कॉंटस्स में तुधर ड्राइफ जो अकेडमिक लेक्शिर् अर्थ आगर मैं आपको बताओं कि भाई जो किकेड होती है किमें बैट होता है जो बॉल रॉटन होता है उसको जो है आपको हेड़् करना होता है कि अब टारिक करोगे तो डो फोल डाता है तो फोर हो जाता कोंपड र्यता है तो बहुत चीज आपको अच्छ सीखा के तो वहाँ पर कि आप वहीं पोईम जो हैं बताते हैं इंपोर्टेंज होती है एक्स्पिरेंस और लाइक मार्वल्स फर्स्टेंड रेलिंग सुझ लिए थेरिटिकल नॉलज़ के में क्यों डिपेंड नहीं होना चाहिए एक खाली जो हमारे थेरिटिकल नॉलज़ पे जो बॉल बिटमएन होने जानते हैं एक वह कि अपनी लब के बारे में जो नच्छल वर्ड है एंड जो एमडमेंश करता है फ्री वर्स प्यूर्ट है यह बहुंक इस पोएम को लिखा है पार्ट उप लेटिकल फिस इस ऐस फ्रेस में जो है लिखी गई है किसी टाइप के है नहीं इत्रस है और लाइंगोज इस सिंपल और एक्षिवल है दा यूस अप इमेजरी इन पोहिं है यह जो इमेजरी जो हमारी राइन फिकर आप स्पीछ इसका यूस किया है यह यह करने के लिए आप कर पाए है सैंस अब वंडर एंड अफ द नीचल वर इस अपाफल रमाइंडर तो एक्षिए लाइफ से वंडर फॉस्टेंट इस लर्निंग अवार्ण फॉस्टेंस अच्छा है कि आप एक्सपीरिंस करके उन चीजों को सीखो आप इसे लोग देखोगे इसे लोग देखोगे इंजि लेक्षे से बैस बनता है बड़ बागी चीज आपको जो है प्राग्तिकर लीग अंगर आती है अगर मैं को सैंस ख्लास पर्दा रहे कि क्या होते है कि क्यंष्टी में ये होते हैं कभी आ Já फ़ीमें कर दो अब कर आप लेकल करकर के देखा हैंनी कभी आपने उनको के पीत देखे जाते है च्छी नॉलिच देखे जाते है इसकी एक्साइज के बारे मात करें तो अब लेका आंसरा फाला पॉशिन वह देखा है एफ दो फिट अट्पर सेस्पिकर लिस्टिंग लेक्ट वाया स्टोनर्मर था क्ट्परिश सेकंड कोशिए वावट दस थे अस्ट लेक because the academic approaches and presenting the subjects matter in a dry and teaching manner is engaging to him, okay. Fourth question is, the speaker looks up the stars in the perfect silence to appreciate their beauty and wonder and to connect with them on a more personal level. And fifth question is, how does the poem serve the highlighted differences? The poem serve the highlighted differences between the experienced knowledge by showing the academic knowledge alone in is not enough to truly appreciate and understand something. The speaker only gain the deeper understanding of the stars when the steps outside and experience them first and rather than rallying solely on the astronomical lecture. And the second we are going to think and answer question. Think and answer. What according to the speaker is the best way to understand nature. According to the speaker, the best way to understand the nature is to experience its first hand. The academic knowledge presented by the learned astronomer is not enough to truly appreciate and understand the beauty and wonder the stars. Second question is, does the speaker respect the learned astronomer? Explain your view. The speaker's attitude toward the learned astronomer is somewhat ambivalent. While the speaker acknowledges the astronomer's expertise, he finds the lecture boring and ultimately unsatisfying. The use of word learned may carrying a hint of scams, a suggestion that the speaker is not fully convinced of the astronomer's knowledge. Third question is, what do you think the speaker's thought were about when he looked at the star? When the speaker looks at the star, his thoughts may be mixtures of wonder. The composition stars represent something mysterious and beautiful that the transcends the dry academic knowledge presented by the astronomer. The speaker may also be reflecting on the vastness and the complexity of the universe and his own pace within it. So, here is our thing complete. Here is the last thing we have asked, appreciating the poem. We have to appreciate the poem. Does this poem follow a rhyme scheme? This poem is written in a free verse. Write a free verse, take turn to the right end poem allowed in the class. What do we have to do? What is the free verse? Take turn to write in the class. This poem is written in a free verse, which means that it does not follow any strict rhyme scheme. No strict rhyming scheme. Rhyming scheme, what do we discuss about this? Free verse allows the poet to create their own rhythm and structure and use language more critically. Second, what feeling does the poem evoke? What do you first four lines serve? The poem evoke a sense of boredom and disconnection at the beginning. As the speaker listen to the learned astronomer lecture. However, the final four lines describe the sense of wonder and app as the speaker step outside and look up at the star. The first four lines serve as a contrast to the final four lines. Contrast to the first one, the second one is excited. Highlighted the difference between the academic learning and experimental learning. Third, the speaker uses the image. The speaker uses image and create a vivid sense of creating a stone number. For example, he described the chart and diagrams range in columns before him and he lecture rooms where the astronomer is lecturing with much approach. Later the speaker describes the mystical moist night year outside which create a sense of contrast with the dry and technical environment of the lecture room. The speaker also uses the image of looking up the stars in perfect silence which create the sense of silence in all. Okay? Now, we are going further. What do you feel when you look up and see millions of stars in the night? How do you feel? When we look up at the stars, they may feel a sense of the wonder and the insignificant. The vastness and beauty of the night sky can be humbling and inspiring, reminding us the mysterious and possibilities of the universe. In the last one, can you try the written your own poem about star? Can you try your own poem about star? POEM ABOUT STARS इस आवर विल तो रिच पहन दो हॉज जोड एंद वाहां से एड वह यह वह था पहला आख तो यह था यह था पॉए तो यह पर पिडिकलर यह पोई में यह आपको कैसे लगती है प्रिसकली मैं अप्डिक्लर टॉर से करने के बाद इस पर के बाद पॉए पोईब को कंस्ट क करनी कोसिस की थी बट इट्स नोट माई ओन पॉइंट है ना मैं नहीं कहता लेकिन आपको कैसी लगी है कि सहाथ आपको चप्टर है हुए है खताम हो जाता है आपसे बिल्दा लेने का समय आता है अगर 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 आपको थोड़ा सभी करवारी वीडियो को पसंद आया हो त लाइक कर देना शेर कर देना सब्सक्राइब कर देना और फिरते हैं किसी वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए थैंक यू